Hello and welcome to cricket junkie. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं फाइव क्रिकेटर जो ड्रग्स यूज़ करने के कारण बैन हो गए। तो बिना किसी देरी की वीडियो शुरू करते हैं।
Number one Shane Warne. निसंदेह शेन वॉर्न न केवल ऑस्ट्रेलियाई टीम में बल्कि पूरी दुनिया में सबसे बड़े परफॉर्मर्स में से एक हैं। शेन वॉर्न ने टेस्ट में 708 विकेट लिए और वनडे क्रिकेट में नौ सौ तिरानवे विकेट चटकाई। वह 1990 के दशक के अंत और 2000 के दशक में ऑस्ट्रेलिया के सबसे बड़े मैच विनरों में से एक थे और उनके इंटरनेशनल रिकॉर्ड भी यही बताते हैं। उनकी विकेट लेने की क्षमता के अलावा वह अपने पूरे क्रिकेट करियर में कुछ कंट्रोवर्सीज में भी घिरे रहे। ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट के बैड बॉय को दक्षिण अफ्रीका में 2003 वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया के पहले मैच के पहले उन्हें घर भेज दिया गया। उन्हें इसलिए घर भेज दिया गया कि उन्होंने ड्यूरेटिक का इस्तेमाल किया था, जो एक बैन ड्रग है, और इसीलिए उन्हें ब्रैड हॉग से रिप्लेस कर दिया गया। उन्होंने अपनी तरफ से कहा कि यह दवाई उन्हें उनकी मां ने दी थी और वह अपनी बेगुनाही साबित नहीं कर सके, इसीलिए उन्हें सभी क्रिकेट के फॉर्मेटों से 12 महीने के लिए बैन कर दिया गया। वह 2004 में लौटे और 2007 तक ऑस्ट्रेलियाई टीम को रिप्रेजेंट किया। नंबर टू शोएब अख्तर। ऑस्ट्रेलियाई बैड बॉय से हम अब पाकिस्तान के बैड बॉय की तरफ जा रहे हैं। रावलपिंडी एक्सप्रेस दुनिया में अब तक के सबसे तेज गेंदबाजों में से एक हैं। उन्होंने टेस्ट क्रिकेट में 178 और वनडे में दो सौ सैंतालीस विकेट चटकाए। अख्तर को बैन एनाबॉलिक स्टेरॉइड नैंड्रोलोन के लिए वह पॉजिटिव पाए गए थे और पाकिस्तान के शुरुआती मैच से पहले ठीक एक दिन पहले 2006 में चैंपियन ट्रॉफी टीम से बाहर कर दिया गया। इस अपराध के लिए उन्हें दो साल का बैन भी लगाया गया था। उन्होंने अपने बचाव में कहा कि वह एक हाई प्रोटीन डाइट ले रहे थे, जिसमें बीफ, चिकन और मीट भी शामिल था और उन्हें हकीम ने एक दवाई भी दी थी, लेकिन वह इसे साबित नहीं कर सके और उन्हें दो साल का बैन झेलना पड़ा। थ्री प्रदीप सांगवान। बाएं हाथ के टैलेंटेड तेज गेंदबाज अंडर 19 वर्ल्ड कप 2008 में भारत के सक्सेसफुल कैंपेन के दौरान सुर्खियों में आए थे। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ उन्होंने पांच विकेट लेकर टीम इंडिया को अच्छे से जीत दिलाई थी। वह वह रणजी सर्किट में दिल्ली के लिए खेलते हैं। यह अक्टूबर 2013 में था जब प्रदीप को स्टेरॉयड स्टेनोजोलोल का उपयोग करने का दोषी पाया गया था और 5 नवंबर 2014 को समाप्त होने वाले 18 महीने के बैन को सौंप दिया गया था। पेसर ने कबूल किया कि उन्होंने गलती से स्टेरॉयड का सेवन किया था। उनके जिम ट्रेनर ने उनको यह ऑफर किया था कि इससे उनका मोटापा कम हो जाएगा और उन्हें फिर 18 महीने का बैन दे दिया गया। Number four Steven Fleming. World cricket में सबसे अच्छे लोगों में से एक फॉर्मर कीवी कैप्टन मैदान के बाहर शांत व्यवहार के लिए जाने जाते हैं। स्टीवन फ्लेमिंग न्यूजीलैंड के सबसे सफल लीडर में से एक हैं और उन्होंने सभी फॉर्मेटों में शानदार प्रदर्शन किया। उन्होंने अपने करियर में 15,000 से ज्यादा रन बनाए और यह सुनकर थोड़ी हैरानी होती है कि स्टीवन फ्लेमिंग भी डोपिंग में शामिल थे। उन्होंने प्रदर्शन बढ़ाने वाली दवाओं का उपयोग नहीं किया था, लेकिन वह डियोन नेस मैथ्यू हार्ट के साथ पॉट फूंक रहे थे।
यह घटना उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे के विंडीज दौरे के दौरान हुई थी। इसकी सूचना टीम मैनेजमेंट के तेज गेंदबाज डैनी मॉरिसन ने दी, जो इस दौरे का हिस्सा थे। तीनों पर गंभीर जुर्माना लगाया गया और उन्हें आगे आने वाले मैचों से भी बैन कर दिया गया। और फ्लेमिंग ने यह भी स्वीकार किया कि इस घटना के बाद उनकी स्पॉन्सरशिप भी चली गई। और फाइव अब्दुल रहमान। अब्दुल रहमान कभी पाकिस्तान के लिए दूसरी चॉइस होते थे। उन्होंने 16 के औसत से 19 विकेट लेकर इंग्लैंड टीम को तहस नहस कर दिया था। रहमान ने 2012 की सीरीज में इंग्लैंड पर पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा प्रदर्शन किया। उन्होंने पाकिस्तान के लिए सभी फॉर्मेटों में 140 विकेट लिए हैं। 2012 के दौरान उन्होंने इंग्लिश घरेलू सर्किट में समरसेट के लिए खेलते हुए एक कैनबिस दवा के रूप में भांग का उपयोग किया था और उन्हें इसीलिए दोषी भी पाया गया। नतीजतन उन्हें इस अपराध के लिए इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड द्वारा बैन कर दिया गया। बाद में उन्हें पब्लिकली माफी भी मांगनी पड़ी और उन्होंने पाकिस्तान के लिए अपना आखिरी टेस्ट मैच 2014 में खेला था। तो ये थे वो फाइव क्रिकेटर जो ड्रग्स लेने के कारण क्रिकेट से बैन हो गए। तो यह वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।